हे फ्रेंड्स, मैं रमेश सर आपके अपने YouTube channel the study for ambition में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज जो है अलंकार के अंतर्गत ये चौथा वीडियो देने जा रहा हूं। ये आज का वीडियो इससे जितने भी मतलब रिलेटेड हैं, ये प्रश्न इससे बहुत बनता है। तो मैं ये बताना चाह रहा हूं कि आप लोग इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा और ये भी मैं गारंटी ले रहा हूं कि आप लोग ये आज के वीडियो का वो हर एक चीज़ है जिसे आप लोग जानते हैं। बस यही एक प्रॉब्लम है कि आप लोग यही नहीं जानते हैं कि ये किसका डिफिनीशन है। तो मैं सबसे पहले ये बता देना चाह रहा हूँ कि ये छोटे छोटे हैं और बहुत ही सरल और इजी हैं। इसे सिंपल एकदम समझिए आप कि बस मैं ये बताने का सिर्फ यही प्रयत्न करूंगा कि ये जो जानते हैं वो किसका है। यानी कि अगर मैं कह दूं कि अर्थालंकार के अंतर्गत जो इसके 11 भेद होते हैं, वो 11 भेद में वो कौन सा है जिसकी परिभाषा ये होती है जिसे आप जानते हैं, बस मेरा काम खत्म। तो यानी कि आप समझ लीजिए कि आज मैं अर्थालंकार, यद्यपि कि मैं पिछले वीडियो में अर्थालंकार से संबंधित उसकी व्याख्या और उसके जो है प्रकार मैं बता चुका हूं, फिर भी आज प्रारंभ कर रहा हूं। तो मैं सोचा कि अर्थालंकार को पूरे एक तरफ से करूं। तो अर्थालंकार को आज हम लोग देखते हैं और ये देखते हैं कि इसके कितने प्रकार हैं और उन प्रकारों की क्या परिभाषा है। और ये निश्चित जानिए कि हर प्रतियोगी परीक्षाओं में जहां से अलंकार के प्रश्न बनते हैं वहां पे ये इस आज के वीडियो से क्वेश्चन 1 या 2 आना तो तय है, क्योंकि ये इतने फेमस हैं कि जो पेपर सेटर भी होता है वो इनके मतलब प्रभाव से भाग नहीं पाता और कहीं ना कहीं खींचे चला आता है और यहाँ से क्वेश्चन बना ही देता है। तो आइए चलते हैं आज के वीडियो में, देखते हैं कि वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट पहलू है जो आपके लिए लाभप्रद होगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि अर्थालंकार के कितने प्रकार होते हैं। तो अर्थालंकार के 11 प्रकार होते हैं, मतलब फेमस जो है 11 प्रकार, प्रकारों की संख्या तो पूछिए ही नहीं, लेकिन जो आपके लिए उपयोगी है वो 11 हम लिखे हैं, जिसमें 11 में भी आपके 9 प्रकार जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखिए उपमा होता है, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, Anyokti एवं Sandeh, Bhrantiman, दीपक, विभावना व अप्रस्तुत प्रशंसा तथा साथ ही साथ आपका विरोधाभास। जिसमें जो है मैं अगर ये बता दूं कि उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, Anyokti तथा Sandeh और Bhrantiman, ये जो है आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और इसकी जो है इससे प्रश्न बनते ही बनते हैं। बाकी जो है दीपक, विभावना, प्रस्तुत प्रशंसा और विरोधाभास, इन पे मैं फोकस कर दूंगा। इससे आएगा अगर क्वेश्चन कभी आता है तो आप लोग इस ठगा महसूस ना करें कि मुझे सर ने ये नहीं बताया और एक क्वेश्चन मेरा गलत हो गया। तो मैं ऐसा ना तो गलती करूंगा ना आप लोगों को करने दूंगा, तो इन पे भी मैं फोकस कर दूंगा क्योंकि ये प्रश्न अक्सर बनते रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये जो अर्थालंकार के भेद हैं, इसमें पहला उपमा अलंकार पे हम लोग आप चर्चा करते हैं।
और उपमा अलंकार जो है।
यानी कि उपमा अलंकार किसे कहते हैं, उपमा अलंकार के प्रकार या भेद क्या हैं और उनके क्या क्या परिभाषा है और वो कितना उपयोगी है। आज के वीडियो में टोटल देखिए उपमा अलंकार से ही पूरी तरह से आप लोग आच्छादित रहेगा ये आज का वीडियो। तो आइए देखते हैं सबसे पहले उपमा अलंकार किसे कहते हैं। तो उपमा अलंकार का सेंस समझ लीजिए कि उपमा का सेंस तुलना से होता है, यानी कि इसके अंतर्गत किसी वस्तु की तुलना दूसरे वस्तु से की जाती है, जहां पे जैसा, जैसी, जैसे, अगर ऐसे सेंटेंस आते हैं जिस दोहे में, तो आप निश्चित जानिए कि वहां पे उपमा अलंकार है। और उपमा अलंकार आप लोग भली भांति जानते हैं कि उपमा अलंकार किसे कहते हैं और क्या होता है, लेकिन मैं सिर्फ बताना चाहता हूं कि उसके अंतर्गत आता क्या है। तो उसके अंतर्गत यह होता है, जब किसी व्यक्ति या वस्तु की तुलना किसी दूसरे वस्तु या व्यक्ति से की जाए तो वहां पे क्या होता है, उपमा अलंकार होता है। यानी कि इसकी तुलना किसी व्यक्ति या वस्तु से अगर किसी और दूसरे वस्तु या व्यक्ति से की जाती है तो वहां पे उपमा अलंकार होता है। इसे कभी भी मत भूलिएगा और इसमें भूलने की कोई बात भी नहीं है। इसके लिए जो है एक एग्जाम्पल है, वो ये कि नीलिमा चंद्रमा जैसी सुंदर है, यानी नीलिमा की तुलना चंद्रमा से की जा रही है और वो उसमें बीच में देखिए जैसी, जैसे, जैसा ये आता ही रहता है। तो ये है नीलिमा चंद्रमा जैसी सुंदर है। तो ये हो गया आपका उपमा अलंकार। अब आइए देखते हैं उपमा अलंकार के प्रकार या भेद। अब यही जो है इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसी के आधार पे पूरी ये वीडियो की आज व्याख्या होगी, क्योंकि इसमें जो है उपमेय और उपमान की चर्चा हर उप अलंकार में परिभाषित की जाती है, क्योंकि इन्हीं के द्वारा ही इनकी व्याख्या की जाती है। यानी कि उपमेय और उपमान को लेकर ही पूरी की पूरी जो है इसकी परिभाषा आपके सामने आएगी। तो इसका जो है भेद जो है चार होते हैं, उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और साधारण धर्म। ये चार इसके भेद होते हैं, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट है उपमेय और उपमान। तो सबसे पहले देखिए उपमेय किसे कहते हैं। उपमेय के अंतर्गत जो है उपमा देने योग्य की बात की जाती है, यानी कि उपमा देने योग्य जो हो वही उपमेय होता है। जैसे जिस वस्तु की समानता किसी दूसरे वस्तु से की जाती हो वो होता है उपमेय। यानी कि अगर हम आप कहीं भी उपमेय कहते हैं, उपमेय और उपमान की बात जब करते हैं तो उपमेय आप जान गए हैं कि उपमेय किसे कहते हैं, यानी कि किसी वस्तु की समानता अगर किसी वस्तु की समानता किसी दूसरे वस्तु से की जाती है तो वहां पे उपमेय होता है। अब इसे आप जान गए हैं और ये भूलना नहीं चाहिए क्योंकि इसी के बिहाफ पे ये पूरा चलेगा। तो उपमेय आप जान गए। अब उपमान का आप देख लेते हैं, उपमान किसे कहते हैं, यानी उपमान क्या होता है। यानी कि उपमेय, देखिए उपमेय आ गया, यहीं पे आ गया, बाकी तो छोड़ ही दीजिए औरों में, यहीं पे आ गया। उपमेय की जिसके साथ समानता की जाए, यानी कि उपमेय की जिसके साथ समानता बताई जाती है वहां पे उपमान होता है। एक तरफ जहां पे ये बताया जाता है कि उपमा देने के योग्य जो हो, जो उपमा देने योग्य हो, उपमा का आप जान ही गए हैं कि उपमा का तुलना होता है, जहां पे तुलना देने योग्य हो तो वो हो गया आपका उपमेय। और जहां पे उपमेय के साथ किसी की तुलना की जा रही हो या समानता बताई जा रही हो वहां पे उपमान होता है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, अब देखते हैं वाचक शब्द। वाचक शब्द और साधारण धर्म। वाचक शब्द के अंतर्गत जो होता है कि जिस शब्दों की, यानी जिन शब्दों के सहायता से उपमा अलंकार को मतलब व्याख्या की जाए या उपमा अलंकार की पहचान की जाती हो, वही होता है आपका ये वाचक शब्द। वाचक शब्द ये होता है कि जिन शब्दों के आधार पे या जिन शब्दों के द्वारा या जिन शब्दों का की सहायता से या जिन शब्दों के को लेकर अगर हम किसी की व्याख्या शब्दों की सहायता से उपमा अलंकार की पहचान की जाती है, वहां पे जो है ये क्या कहलाता है, वाचक शब्द कहलाता है।
यानी जिन कर रहे हैं।
अब आगे चलिए इसके एग्जाम्पल देते हैं, जिसमें जिस दोहे में, जिस कविता में, जिसमें अगर सा, सी, तुल्य, सम, जैसा, ज्यों, सरिस और के समान हो आवे तो वहां पे जो है ये क्या होता है, आपका वाचक शब्द होता है। यानी कि जहां पे दोहे में सा, सी, तुल्य, सम, जैसा, ज्यों, सरिस के समान आवे तो वो जान लीजिए कि ये कौन सा है, वाचक शब्द है। आगे देख लेते हैं साधारण धर्म। साधारण धर्म को देखिए कि इसमें क्या होता है। अब यहाँ पे उपमेय और उपमान की बात की जाएगी, इसीलिए मैं इस परिभाषा को आप लोगों को पॉइंट आउट कर रहा था, फोकस कर रहा था कि इसे बेहतर समझ लीजिए। यद्यपि इसमें समझने की कोई बात नहीं है, बस आप अंतर स्पष्ट कर लीजिए, खत्म बात। उपमेय और उपमान का जो परस्पर जो गुण होता है ना, उसका एक तरह से व्याख्या करने वाला ही मतलब जो है साधारण धर्म होता है।
आगे देखिए क्या है।
फिर से सुनिए, उपमेय उपमान का परस्पर समान गुण व्यक्त करने वाला ही क्या होता है, ऐसे शब्द जो हैं ये साधारण धर्म होते हैं। जैसे सुंदर देख लीजिए, सुंदर, इसके उदाहरण में सुंदर सबसे फिट बैठता है। तो ये है आपका साधारण धर्म। आगे चलते हैं और देखते हैं कि और क्या है। तो इसमें दो और है सेंटेंस, एक होता है पूर्णोपमा, एक पूर्णोपमा होता है, एक लुप्तोपमा होता है। एक लुप्तोपमा होता है और एक पूर्णोपमा होता है। तो लुप्तोपमा और पूर्णोपमा को हम व्याख्या करते हैं कि इसमें होता क्या है कि जैसे ये चार हैं, उपमेय, उपमान, वाचक और साधारण, ये चार जिस दोहे में उपस्थित हैं वो पूर्णोपमा होता है। जिस दोहे में ये चारों के चारों उपमा अलंकार के भेद जो हैं, अगर ये चारों के चारों उसमें हैं उस दोहे में, तो निश्चित जानिए ये पूर्णोपमा है। लेकिन अगर इन चारों में से एक या दो का अगर लुप्त होता है, एक या दो कहीं विलुप्त हो या उसमें उपस्थित न हो, तो वहाँ पे ये होता है लुप्तोपमा। यानी कि पूर्णोपमा और लुप्तोपमा में सिर्फ निर्भर करता है इन चारों का कि ये चारों उपमा अलंकार के जो चारों भेद हैं, ये चारों की उपस्थिति या अनुपस्थिति। तो ये क्लियर हो गया कि पूर्णोपमा और लुप्तोपमा किसे कहते हैं। अब आगे चलते हैं, देखते हैं कि रूपक अलंकार। अब यहाँ पे देखते हैं दूसरा है ये रूपक अलंकार। रूपक अलंकार की परिभाषा देख लीजिए क्या होती है। जहां उपमेय, अब यहाँ से समझना शुरू करिए, जहां उपमेय और उपमान में कोई अंतर दिखाई न दे, यानी कि रूपक अलंकार के अंतर्गत जहां पे उपमेय और उपमान में किसी प्रकार का अंतर दिखाई न दे, तो वहां पे ये क्या होता है, रूपक अलंकार होता है। अर्थात इसे अगर इस तरह से हम समझें कि जब गुण की अत्यंत समानता के कारण, जब गुण की अत्यंत समानता के कारण उपमेय को ही उपमान मान लिया जाए, तो यहाँ पे रूपक अलंकार होता है। बात को अब क्लियर हो गया होगा, इसमें किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं। आप लोग जानते सब हैं, लेकिन समस्या इस बात की है कि जो जानते हैं, क्या ये रूपक ही अलंकार का है, क्या ये उपमा अलंकार का है, क्या अतिशयोक्ति अलंकार का है, या भ्रांतिमान अलंकार का है। यही कंफ्यूजन आप लोगों को क्वेश्चन को गलत करवा देता है, जबकि इससे इजी मुझे नहीं लग रहा है कोई चैप्टर भी होगा हिंदी का। आइए देखते हैं, जहां उपमेय और उपमान में कोई अंतर न दिखाई दे वहां पे रूपक अलंकार होता है, ये कंफर्म रहिए। अब उसे जानने का ये तरीका है कि जब गुण में अत्यंत समानता आ जाए और उपमेय और उपमान का कोई भेद ही न रहे, उपमेय और उपमेय ही उपमान नजर आवे, तो ये निश्चित जानिए कि ये रूपक अलंकार है। यही सबसे बेहतर परिभाषा है। यहाँ पे एक है जिसका एग्जाम्पल देख लिया जाए तो एक है जैसे कि इसको देखिए, एकदम सेम वही चीज कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। यहाँ पे देखिए तुलना इस कदर की गई है कि पता ही नहीं चल रहा है कि राम रतन और धन इसमें क्या अंतर है।
यानी कि राम रतन को ही धन मान लिया गया है। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, इसकी यानी उपमेय और उपमान की इस कदर मतलब मिल गया है कि इसमें पता ही नहीं चल पा रहा है कि कौन उपमेय है और कौन उपमान है। इनके गुणों की व्याख्या की जाती है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा को भी देखिए, ये उत्प्रेक्षा अलंकार भी बहुत अच्छा है, इसे एकदम इजीली समझिएगा, इसमें कुछ नहीं है। जहां उपमेय में उपमान की कल्पना की जाती हो वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार की जाती है। जहां उपमेय में ही उपमान की कल्पना की जा रही हो तो समझिए कि ये उत्प्रेक्षा अलंकार है। यानी कि यदि इसकी पंक्ति में, दोहे की पंक्ति में जनु, जानु, मनु, मानु, जनहु, जानो, मनहु, मानव, ये सब चीज पता मिले, जैसे निश्चय, यु, ज्यों, ये सब अगर उपस्थित हो जिसमें, तो जिस दोहे में, तो निश्चित जानिए कि वो क्या है, उत्प्रेक्षा अलंकार। यानी कि आप याद कर लीजिए, जनहु, जानो, मनहु, मानव, यु, ज्यों, ये निश्चय, ये सब जब अगर आपके सामने आ गया तो ये आप जानिए कि ये है उत्प्रेक्षा अलंकार। यानी कि <clears throat> इसका अगर एग्जाम्पल देख लिया जाए तो इसमें एकदम क्लियर हो जाएगा कि ये क्या है। जैसे नेत्र मानो कमल के समान, मानो है कि नहीं इसमें, तो जनहु, जानो, मनहु, मानो, यु, ज्यों, निश्चय, ये सब मनु, जनु, ये सब जहां सेंटेंस आ जाए तो आप निश्चित जानिए कि वो जो है आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है। मनहु, मानो, जनहु, जानो, मनु, जनु, यु, निश्चय, ज्यों, ये सब सेंटेंस आता है तो निश्चित जानिए कि ये आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है। जैसे कि आपको दिखाया मानो कमल के समान या नेत्र मानो कमल के समान, तो ये है आपका उत्प्रेक्षा अलंकार।
नयन।
बहुत ही सिंपल, साधारण और आपके लिए उपयोगी भी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं कि ये क्या है, ये कौन सा है। अतिशयोक्ति को देखा जाए तो अतिशयोक्ति अलंकार जो है वो इसमें कुछ नहीं समझना है, बस इतना समझ लीजिए कि अतिशयोक्ति में जितना हो सके, आप बेहतर जानते हैं, ये अपने सेंटेंस, अपने शब्द से ही अपनी व्याख्या कर दे रहा है कि अतिशयोक्ति किसे कहते हैं। अतिशयोक्ति का मतलब होता है कि किसी भी वस्तु को किसी भी बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में, किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में इतना चढ़ा बढ़ा के कह दिया जाए तो कि जो उसका वास्तविक रूप है, यानी जो वास्तविक बात है, वो बात जो है एक सीमा को भी लांघ जाए, तो वहाँ पे जानिए अतिशयोक्ति अलंकार है।
आप बेहतर समझ गए होंगे कि जब किसी के बारे में इस कदर चढ़ा बढ़ाकर, इतना ज़्यादा उसके बारे में चढ़ा बढ़ाकर व्याख्या किया गया हो कि वो अपनी सीमा को यानी सामान्य सीमा को भी लांघ गया हो, तो निश्चित जानिए वहाँ पे अतिशयोक्ति अलंकार है। आइए बोर्ड की तरफ चलते हैं, देख लेते हैं इस क्या है। जहाँ किसी वस्तु को इतना चढ़ा बढ़ाकर वर्णन किया गया हो कि सामान्य लोक सीमा का भी उल्लंघन हो, तो यहाँ पे होता है अतिशयोक्ति अलंकार। सामान्य लोक सीमा का उल्लंघन, ये सेंटेंस अपने मस्तिष्क में बैठाइएगा, सामान्य लोक सीमा का उल्लंघन हो। अब इसमें एक देख लीजिए, एक एग्जाम्पल है कि इसको भी देखिए, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, आ सगरी लंका जर गई, गए निशाचर भाग। मतलब समझ गए होंगे कि कितना ज्यादा अतिशयोक्ति है, तो इस अतिशयोक्ति की भी एक सीमा होनी चाहिए। चलिए आइए चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट Anyokti अलंकार। Anyokti को देखते हैं। अर्थालंकार के अंतर्गत Anyokti अलंकार को देखिए क्या है। इसके अंतर्गत यह है कि जहां उपमान के माध्यम से उपमेय का वर्णन हो और इसमें जो है उपमान अप्रस्तुत हो तथा उपमेय प्रस्तुत हो, यानी कि इसमें यह है कि जहां पे उपमान अप्रस्तुत हो और उपमेय वहां पे प्रस्तुत हो यानी उपस्थित हो, उसमें शामिल हो, वह उस दोहे में उपस्थित हो, तो जानिए ये क्या है, ये Anyokti अलंकार। ये फिर से समझिए, उपमान के माध्यम से उपमेय का वर्णन होता है, यानी उपमान के माध्यम से उपमेय का वर्णन होता है, तो वहां पे Anyokti अलंकार होता है। अतिशयोक्ति और Anyokti में अंतर होता है, इसे जानते रहिए। तो ये हो गया आपका ये Anyokti अलंकार। यानी कि माली, एग्जाम्पल देख लीजिए, माली आवत देख कर कलियां करे पुकार, फूल फूल को चुन गए काल हमारी बार। यानी कि इसमें कवि की जो कल्पना है या कवि ने अपनी जो बात कही है वो बात बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये जीवन और मृत्यु के संदर्भ में ये अपनी बात कहे हैं, न कि माली और फूल से संबंधित है। इसमें ये कह रहे हैं कि जीवन और मृत्यु का ये क्रम जो है ये चलता रहता है, और इसमें माली और कली की तुलना करके इस बात को स्पष्ट करने की कोशिश किए हैं कि एक एक के बाद एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, सबको जो है इस जीवन से, जीवन या मृत्यु लोक से जाना है या मरना है। उसके बाद जो है इसमें हर लोग यही देखते रहते हैं कि एक एक फूल को कली जो तुलना की जाती है, कली को तोड़ते जा रहे हैं, यानी कड़ी को फूल को, यानी फूल को तोड़ते जा रहे हैं, और एक दिन एक दिन जो है हमारी भी बारी आएगी। या ये समझ लीजिए कि एक क्रम है जो सबको जाना है। कवि ने अपनी कल्पना कही है, यानी कि जीवन मृत्यु के जो शाश्वत के नियम है ना, इन कलियों और माली के आधार पर इन्होंने व्याख्या करने की कोशिश की है। ये आपका जो है Anyokti अलंकार में। तो Anyokti अलंकार हो गया आपके। देखते हैं Sandeh अलंकार। नेक्स्ट है आपका Sandeh अलंकार, और Sandeh अलंकार को देखते हैं कि इसमें क्या है। Sandeh में अपने ये Sandeh से यानी अपने शब्द से ही ये अपनी व्याख्या करते हुए नजर आ रहा है। और ये इसमें ये है कि जहां पे जो है स्पष्ट न हो पाए कि ये वस्तु को देखकर स्पष्ट न हो पाए कि यह है क्या, यानी निश्चित रूप से यह है क्या, वो Sandeh अलंकार होता है। जे इसको देख लीजिए, जहां किसी वस्तु को देखकर Sandeh बना रहे और निश्चित न हो पाए कि यह है क्या, वो Sandeh अलंकार होता है। जैसे कि आप देख लीजिए, ये एक छोटी सी बात है, महाभारत के दौरान जब चीरहरण हो रहा था, उस चीरहरण में आप अच्छी तरह से जानते हैं द्रौपदी का जो चीरहरण हो रहा था, उस दौरान उनकी साड़ी को इस कदर खींचा जा रहा था, खींचते खींचते वो थक गया, और थकने के बाद जो है वो एक सेंटेंस बोलता है, वो ये कि सारी बीचे नारी है कि नारी बीचे सारी है, कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। यानी उसके कहने का मतलब ये है कि अब वो अपने थकने से बोला या फिर वास्तव में ऐसी क्या बात थी, बट ये तो हुआ था या ना हुआ हो, लेकिन ये तो हम समझ ही सकते हैं कि Sandeh अलंकार किसे कहते हैं। सारी बीचे नारी है कि नारी बीचे सारी है, कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। यानी कि सारी बीच नारी है, यानी कि साड़ी के बीच में नारी है या नारी के बीच में ही साड़ी है, या फिर साड़ी की ही नारी है कि नारी की ही साड़ी है, ये कंफ्यूजन उसका बना रहा है। इसे ही जो है Sandeh अलंकार कहते हैं, और ये अलंकार जो है हम सब जानते हैं। आगे चलते हैं और देखते हैं Bhrantiman अलंकार। नेक्स्ट है भ्रांतिमान। भ्रांति में ये होता है, अपने इस सेंटेंस से भी ये भी व्याख्या कर रहा है, इसमें भ्रम पैदा होता रहता है, यानी कि इसमें इस कदर भ्रम रहता है कि आप क्लियर ही नहीं कर पाते हैं कि वास्तव में ये है क्या। जैसे इसकी परिभाषा देख लीजिए कि जब किसी एक चीज को देखकर उसके समान किसी अन्य वस्तु की कल्पना की जाए या भ्रम हो जाए तो वो होता है आपका ये Bhrantiman अलंकार। यानी Bhrantiman अलंकार सीधी सी बात है कि इसमें भ्रम समाहित है, आप भ्रम पे ही निर्भर है। यानी कि इसके अंतर्गत कहा जाए कि रात के अंधेरे में अगर सांप को देखकर और ये कल्पना किया जाए कि यह रस्सी है या रस्सी को देखकर सांप समझ लिया जाए तो ये जो है भ्रम Bhrantiman अलंकार का एग्जाम्पल होगा। यानी कि रस्सी को देखकर सांप समझ लेना ही भ्रांतिमान अलंकार होता है। ये रहा है आपका भ्रांतिमान, यानी यहाँ तक हो चुका है। बाकी ये जो है आपका चार अलंकार स्पेस कम होने की वजह से मैं अब चार जो है नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। और फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो को एक तो एकदम क्लियर हो गया होगा कि इसमें कुछ भी नहीं है। ये आज के वीडियो में आपको कुछ भी नहीं है, आप इजीली इस वीडियो को आप जानते हैं सब कुछ, बस देख लेंगे एक बार तो कंफर्म हो जाएगा कि वास्तव में ये है क्या। और सही तो ये है कि ये मैं नहीं भी देता तो भी आप लोगों का काम चल जाता, परंतु इसके देने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न है कि कंफर्म रहे कि ये जो जानते हैं वो किसकी व्याख्या की है, उपमा की है, अतिशयोक्ति की है, या अन्य किसी की है, भ्रांति की, किसी भी चीज़ का है, जो जानते हैं क्या वही है।
क्या ये रूपक है?
अगर हाँ तो फिर ठीक है, नहीं तो आप कंफ्यूजन गलती कर बैठेंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि अर्थालंकार के ये जो 11 भेद मैं इंपॉर्टेंट निकाला हूं, उसमें से 4 जो आपका बचा हुआ है, ये चारों भेद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। और इसे आप लोग ज़रूर दीजिए, देखिए, अच्छे से देखिए। और साथ ही साथ बस इतना मैं कहूँगा कि आप भी अपना जो है मेरे तरफ नज़र फेरते रहिए, यानी कि थोड़ा लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते रहिए, क्योंकि आपके ही इस नज़र फेरने में यानी मेरे तरफ नज़र डालने में आपका बस छोटा सा काम मेरे लिए बहुत ही प्रोत्साहित करने वाला होगा। बहुत बहुत।